हेलो नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब लोकप्रिय यूट्यूब चैनल shubhansh classes में। आपके लिए हम डेली रिवीजन क्लासेस ला रहे हैं। उसी श्रेणी में आपके लिए कक्षा ग्यारह की पशुपालन सब्जेक्ट का रिवीजन क्लासेस लाए हैं। चलिए आपके लिए उपयोगी क्लासें हैं, आप वीडियो पूरा देखिए। आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपकी पूरे रिवीजन <clears throat> क्लास के आंसर्स हैं। तो आप यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। यदि आप चाहते हैं आपका पेपर हो तो आप अपने आप अपने दोस्तों के पेपर करवाना चाहते हो तो आप उन्हें भी शेयर कर दीजिए। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहले क्वेश्चन का आंसर है बढ़ती है। पहले क्वेश्चन का आंसर क्या है? बढ़ती है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन पढ़ लीजिए अब। अगले क्वेश्चन का आंसर है उन्नीस सौ उनतालीस। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, क्वेश्चन तीसरे पे पहले का तीसरा नंबर है। तीसरे नंबर पे क्या है? भैंस। चलिए अगला देख लेते हैं चौथे नंबर का। चौथे नंबर के क्या है? उन्नीस सौ छियासी। चलिए दोस्तों अगला देख लेते हैं पाँचवें नंबर दो सौ बयासी। चलिए यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और यदि आपको कुछ और अपनी तरफ से पूछना है तो कमेंट करिए। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दूसरा। क्वेश्चन नंबर दूसरे के आंसर देखते हैं दोस्तों। दूसरे के पहले नंबर का आंसर है उन्नीस सौ पैंसठ। चलिए अगले नंबर का आंसर देखते हैं दोस्तों, भारत देश। चलिए तीसरे नंबर का चार अंश और चौथे नंबर का वसा। पांचवें नंबर का आंसर दोस्तों ग्यारह सौ। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए दोस्तों आपके लिए अगला क्वेश्चन सत्य असत्य, जिसमें से पहला नंबर क्या है दोस्तों? असत्य। पढ़ लीजिए आप क्वेश्चन, उसका आंसर है असत्य। दूसरा पढ़ लीजिए, यदि आपको समझ आए तो ठीक है, नहीं तो देखिए यहाँ पे आंसर असत्य। चलिए तीसरा देख लीजिए, तीसरा क्या है दोस्तों? सत्य। चौथा देख लीजिए, चौथा क्या है दोस्तों? सत्य। यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को पूरा देखिए। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर है दोस्तों प्रशिक्षित कार्यकर्ताओं की कमी। क्या है दोस्तों? प्रशिक्षित कार्यकर्ताओं की कमी है। और दूसरा नंबर पशु का लंबे समय तक सूखा रहना। क्या है दोस्तों? पशु का लंबे समय तक सूखा रहना। चलिए दोस्तों आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न नंबर छठवां। यदि वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करिए वीडियो, और वीडियो को बराबर देखते रहिए दोस्तों। चलिए पशुओं में बांझपन की समस्या को दूर किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर छः है दोस्तों, इसका आंसर पशुओं में बांझपन की समस्या को दूर किया जा सकता है। उस विधि के प्रयोग से प्राकृतिक समागम फैलने वाली लैंगिक बीमारियों से बचा जा सकता है। इसके दो पॉइंट हैं। चलिए दोस्तों देख लीजिए, पशुओं की समस्या की बांझपन की समस्या को दूर किया जा सकता है। उस विधि के प्रयोग से प्राकृतिक समागम फैलाने वाली लैंगिक बीमारियों से बचा जा सकता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर कौन सा दोस्तों? सात। पढ़ लीजिए आप। रोग मुक्त एवं उत्तम गुणों वाले सांड तथा दाता माँ का चयन। यदि सांड अच्छा होगा तो गाय भी अच्छी बच्चे होंगे उसके, तो इसलिए हमें क्या करना है, सांड अच्छे सांड का प्रयोग करना है। दाता माँ एवं ग्राही माँ के मध्य चक का नियमन भ्रूण प्रत्यारोपण तकनीकी की सफलता की दो शर्तें हैं। इनकी कितनी शर्तें हैं? दो शर्तें। प्रत्यारोपण की दो शर्तें हैं दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ पढ़ लीजिए दोस्तों, इसके आंसर कुछ इस प्रकार हैं। प्राथमिक नस्ल के पशुओं का प्रजनन में उपयोग काले उत्तम नस्ल नस्ल के पशु तैयार करते हैं। प्राथमिक नस्ल के पशुओं का प्रजनन में उपयोग काले उत्तम नस्ल के पशु तैयार करना है। क्या है? काले उत्तम नस्ल के पशु तैयार करना है। चलिए दोस्तों, पशुओं में होने वाली बीमारियों की रोकथाम व उचित इलाज कर पशुओं स्वस्थ तैयार करना है। उनका उचित इलाज तथा उनके रोगों की रोकथाम करनी है हमें। चलिए दोस्तों, यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर नौ, आठ हो चुके थे पूरे, नौ नौ में का पहले नंबर, सफाई करने में अब आसानी होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए दोस्तों? पहला नंबर, सफाई करने में आसानी होनी चाहिए। पशुओं को पूर्ण आराम मिलना चाहिए, क्योंकि कोई भी इंसान हो यदि वो थक जाएगा, आराम नहीं करेगा तो उसकी क्षमता कम हो जाएगी दोस्तों। तो उससे क्या मिलना चाहिए? पूर्ण आराम मिलना चाहिए। वायु का आगमन सुचारू रूप से होना चाहिए, क्योंकि मनुष्य हो या कोई प्राणी जीव जंतु हो, उसे ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है दोस्तों, इसलिए उससे वायु की उचित आवागमन की ज़रूरत होनी चाहिए। चलिए चलिए दोस्तों, यदि आपके लिए वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं प्रश्न नंबर दस के आंसर। पहले नंबर का है स्कंद प्रदेश। पहले नंबर क्या है दोस्तों? स्कंद प्रदेश। दूसरा क्या है? कुबड़। तीसरा क्या है दोस्तों? पीठ। चौथा क्या है? पक्ष।
और पांचवा क्या है दोस्तों? पसली। छठवां क्या है? नितंब। और सातवां क्या है दोस्तों? सीना। और आठवां क्या है दोस्तों? पुष्टे। चलिए दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। अब प्रश्न ग्यारह, गाय के कंकाल के कार्य। नंबर एक, शरीर के सांचे का निर्माण करता है तथा उसे निश्चित रूप देता है। किसी भी मनुष्य या प्राणी का ढांचा उसके शरीर का निर्माण करता है तथा उसे निश्चित रूप देता है। दूसरा नंबर, कंकाल से मांसपेशियां जुड़ी रहती हैं। क्या होती हैं? मांसपेशियां जुड़ी रहती हैं दोस्तों। नंबर तीसरा, शरीर में कैल्शियम की कमी को पूरा करता है दोस्तों। सीए का क्या मतलब दोस्तों? कैल्शियम। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन, अगला नंबर देख लेते हैं। अगला नंबर, अंगों को सुरक्षित स्थान पर रखता है। ढांचा दोस्तों क्या करता है? किसी भी चीज़ का ढांचा हो उसे सुनिश्चित करता है दोस्तों। तो ये क्या करता है? अंगों को सुनिश्चित स्थान पर रखता है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह। बारह को बारह क्वेश्चन नंबर का पढ़ लीजिए आप, उसके आंसर कुछ इस प्रकार हैं कि पहला नंबर क्या है? मुर्रा। मुर्रा एक प्रजाति होती है गाय की, ठीक है दोस्तों। और दूसरी क्या है? सुरती नस्ल। और ये सब प्रजातियां हैं दोस्तों। तीसरी है भदावरी भैंस, और चौथी है नागपुरी भैंस, और पांचवी है जाफराबादी भैंस, और छठवीं है तराई तोड़ा मेदसाना। ठीक है दोस्तों, ये अच्छी अच्छी प्रकार की प्रजातियां हैं पशुओं की। चलिए दोस्तों अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह, यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। पशुओं के सुंड में अनुवांशिक क्षमता में वृद्धि होती है। क्या होती है? पशुओं के सुंड में अनुवांशिक क्षमता में वृद्धि होती है। अगला नंबर दोस्तों, पशुओं में प्रजनन क्षमता बढ़ती है। दो पॉइंट है दोस्तों, ये दोनों पॉइंट आप नोट कर लीजिए। यदि वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, और आप चाहते हैं आपके दोस्त भी ये करें तो आप उन्हें भी शेयर कर दीजिए दोस्तों।
चलिए दोस्तों, आपका पूरा पेपर संपन्न हुआ। यदि आपको पेपर अच्छा लगे तो हमारे चैनल को फॉलो कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि हम आपके लिए एक अच्छा नाइन्थ, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ सभी की रिवीजन क्लासेस ला रहे हैं। यदि आपके दोस्त भाई किसी को भी ज़रूरत हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए। हम डेली आपके लिए रिवीजन क्लासेस ला रहे हैं, तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, तो आपके लिए यूजफुल होगा। यदि आपके लिए यूजफुल है तो आप उसे लाइक ज़रूर कर दिया करिए। Thank you दोस्तों।